स्वागत है आपका हमारे यूट्यूब चैनल में दोस्तों हम इस चैनल पर डेली नई नई वीडियोस अपलोड करते हैं यदि आप हमसे जुड़ना चाहते हैं तो हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए तो आएए दोस्तों आज का वीडियो शुरू करते हैं दोस्तों आज की इस वीडियो में हम आपको बताएंगे साथ ऐसे नुस्खे जिससे आप अपने सेक्स पावर को काफी ज़्यादा बढ़ा सकते हैं सेक्स पौवर कैसे बती है या ज़्यादा देर तक सेक्स कैसे करते हैं। लड़की को खुश करने के लिए उन्हें ज्यादा स्टैमिना की जरूरत होती है, ऐसा लोग सोचते हैं और और ओर्तों को ज्यादा देर तक संभोग करने वाले लोग पसंद आते हैं, ऐसा मानते हैं. मगर ऐसा कुछ नहीं. है दोस्तों जैसे जैसे आपकी उम्रबती है वैसे वैसे आपकी सेक्स करने की क्षमता कम होती जाती है. 18-29 साल तक आप यौन अवस्था में होते हो इस समय पर आपका स्टैमिना संभोग करने की शक्ती काफी मजबूत होती है. मगर फिर भी कई लोगो सेक्स करते समय आपको शर्माने की वजह से लिंग खड़ा होने में जैसे तकलीफ होती है ठीक उसी तरह आपको आगे चलकर लिंग को चुदाई करने के लिए खड़ा होने में दिक्कत आती है. इसका इलाज करन के लिए आप सेक्स पौवर कैपसूल खाते हो मगर दोस्तों मरदाना ताकत बाने वाली दवाय का इस्तमाल करने से आपको कई सारी बिमारिया या साइड इफेक्ट हो सकती है. इसलिए मेडिकल में मिलने वाली वियागरा की गोली, विया प्रार टेबलिट खरीदने से अच्छा है देसी वियागरा घर पर ही बना लो. वियागरा गोली खाने से आपको पहली रात को या शादी के बाद हनीमून में लेने से कोई दिक्कत नहीं है मगर इसका इस्तमाल यानी की बार-बार वियागरा गोली। खाने से आपको नुकसान होने लगते है जैसे की लिंग को टेरापन आने लगता है। लिंग का सुजन, लंग की नसों में सुजन के कारण दुखता है, आपका सेक्स पौवर तो बढ़ता है कुछ समय के लिए मगर आपका आगे चलकर बच्चा पैदा करने में दिक्कत आने की संभावना होती है। तो आप इस मार्किट में मिलने वाली लिंग खड़ा करने वाला स्प्रेलिंग को मजबूत करने वाली दवाई, सेक्स स्टेमिना बढ़ने वाली दवाई का इस्तमाल बंद करके घर पर ही देशी वियागरा बनाकर इस्तमाल करे या निचे दिये हुए घरेलू ना रात को दूद के साथ करें, तर्बूज के बीच से सेक्स पावर में व्रिधी होती है। मगर ठंडी के दिनों में यौन उत्तेजना बढ़ाने के लिए लहसुन असरदार टेबिलेट की तरह काम करता है। 3. अनार के रस्या ज्यूस पिने से बती है संभोग पौवा। अनार का कई सारे फाइदे है जैसे की खूं की कमी को अनार का ज्यूस के सेवन से पुरी करता है उसी तरह यौन उत्तेजना बढ़ाने के लिए अनार फाइदे मंद है। 4. अश्वगंधा सेक्स पौवबानी की अयुर्वेदिक दवा। अश्वगंध का चूं या अश्वगंधा की टेबिलेट कोली बहुत फाइदे मंद है मर्दाना कमजोरी का इलाज के लिए। अश्वगंधा का चूं पाउडरस और ग्राम एक गिलास दूद के साथ रो सुबह शाम सेवन करना है। इसके इस्तमाल से आपको होने वाली वीरिया की कमी और शीक्रपतन की समस्या भी दूर होती है। और आपकी मर्दाना ताकत वापस आने में मदद होती है। चुहरे कामशक्ती वर्धक चुहरे खजूर खाने के फायदे कई सारे है जैसे की 4-5 खजूर के साथ 3 का जू और दो बादाम को एक कप ग्लास दूद में उबाल ले। इसको उबलने के बाद इस दूद में दो चमच मिश्री मिलाकर रात को सोते समय लेने से यौन शक्ती और सेक्स करने की इच्छा बढ़ती है। 6. सफेद प्यास से बढ़ाए यौवन शक्ती 7. सफेद प्यास का रस निकाल कर इसमें आधा चमच मिश्री का चून और आधा चमच शेहद मिक्स करके रोज सुबह शाम पीने से आपको वीरिय की कमी गुपत रोग का इलाज सिर्फ एक महीने में असर आपको दिखाई देगा। इस तरीके नुस्खे का इस्तमाल से मरदाना ताकत बढ़ाने वाली दवाएं लेने की जरूरत नहीं है। 7. सफेद मुसली से यौन शक्ती सेक्स पावर बढ़ाने के लिए उपाए। अगर आपको सेक्स करने के समय थकान मेहसूस होती है इसके कारण अगर आप लड़की का खुश नहीं कर पा रहे हो तो आपको आपकी सेक्स पावर को बढ़ाने की जरूरत है। तो दोस्तों यह था आज का हमारा वीडियो। आपको यह वीडियो कैसा लगा हमें कमेंट करके जरूर बताएं। यदि आपको यह वीडियो पसंद आया हो तो इसे प्लीज लाइक और शेयर कीजिए तथा हमारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए। थैंक यू थैंक यूट्यूब चैनल कर दोग्पारी यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब कर दो जिए आपको यह वीडियो।